हाँ जी भैया, welcome back to the channel. मेरा नाम है
बमन बमन।
हाँ तो बमन बमन।
मेरा नाम एक बार बमन है।
हाँ तो एक बार बमन।
तो बॉस, आज के इस वीडियो में मैं तुम्हें सात काफ़ी कमाल के WhatsApp tips, tricks and hidden settings के बारे में बताने वाला हूं, जिसका यूज़ करने के बाद आप यही बोलोगे।
क्या बात है।
तो आज के इस वीडियो पे मैंने 6000 का लाइक टारगेट रखा है, तो कृपया करके उसे जल्दी से कंप्लीट कर दीजिएगा और दो घंटे के अंदर 2000 लाइक करना है। तो
दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा। ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा, लाइक ठोकी दबा के।
तो फिलहाल वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो भैया sit back, relax and watch the video till the very end. हाँ जी भैया, हमारे कॉन्टैक्ट्स में ऐसे कुछ नमूनों की टोली होती है जिन्हें ज़्यादातर WhatsApp कॉल करने की बीमारी होती है, और ये कॉल ऑडियो या वीडियो कुछ भी हो सकता है, लेकिन इससे बचने के लिए अगर आपने उन्हें WhatsApp पे डायरेक्ट ब्लॉक कर दिया तो फिर ऐसे में रिश्ते में दरार आने के चांसेस ज़्यादा हैं।
चलो, तुम्हारे हिस्से की जमीन और जायदाद उठाओ, इसे निकल जाओ यहां से।
तो इससे बचने के लिए आप एक एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हो जिसका नाम है व्हाट्स ब्लॉक। तो बेसिकली इस ऐप का यूज़ करके आप अपने सारे WhatsApp कॉल्स को ब्लॉक कर पाओगे, या फिर सिर्फ अपने कॉन्टैक्ट्स के ही कॉल को ब्लॉक कर सकते हो, या फिर आप चाहो तो किसी अननोन नंबर को ब्लॉक कर दो जिसे आप नहीं पहचानते हो, या अगर आप चाहते हो कि भरे टोकरी में से एक सड़े आम को हटाना है तो आप यहाँ कस्टम पे क्लिक करके वो भी कर पाओगे। और इतना ही नहीं, आप चाहो तो कॉल ब्लॉकिंग को शेड्यूल भी कर सकते हो, या फिर यहाँ एक ऑटोमेटिंग का एक ऑप्शन है जिसका यूज़ करके ब्लैकलिस्ट कॉन्टैक्ट किसी पर्टिकुलर टाइम फ्रेम पे सिर्फ कुछ टाइम के लिए ही कॉल कर पाएंगे। एंड ये सब कुछ आप वॉइस कॉल के साथ साथ वीडियो कॉल पे भी अप्लाई कर पाओगे। तो देखो, अब इससे होगा क्या कि अगर आप किसी के WhatsApp कॉल को ब्लॉक करते हो और उसके बाद अगर वो बंदा आपको कभी भी कॉल करता है, then ऐसे केस में वो कॉल ऑटोमेटिकली डिक्लाइन हो जाएगा। वो कितने बार भी कोशिश कर ले, कॉल ऑटोमेटिकली डिक्लाइन हो जाएगा और इसे देख के सामने वाले को समझ में नहीं आएगा कि ये चल क्या रहा है। तो अगर आप अपनी लाइफ में इन फालतू के चिक चिक से बचना चाहते हो, then ऐसे केस में आपको इस एप्लीकेशन को एक बार डेफिनेटली से इंस्टॉल करना चाहिए। तो भैया जी, अगर आप अपने
बाबू सोना कुच्चू कुच्चू
से ज़्यादा बातें करते हो और अगर ऐसे में उसके मैसेज का नोटिफिकेशन आपके पापा जी के सामने आ गया, तब तो उसके बाद आप कुछ बोलो चाहे ना बोलो, लेकिन आप इतना तो ज़रूर बोलोगे।
कुछ मुंह में घुसेड़ा, उसके बाद गले को उधेड़ के नाक से बाहर निकाला, उसके बाद मेरी बत्ती गुल हो गई।
तो ऐसी परिदृश्य की कल्पना आपको ना करना पड़े, तो इससे बचने के लिए आप एक काम कर सकते हो। तो उसके लिए आपको अपने WhatsApp के सेटिंग्स में आना होगा एंड then यहाँ नोटिफिकेशंस पे क्लिक करो। आप उस पर जैसे ही क्लिक करोगे ना, आपको यहाँ पे यूज हाई प्रायोरिटी नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको सिंपली उसे डिसेबल कर देना है और बस आपका काम हो गया। अब अगर कोई आपको मैसेज भी करता है then उसका पॉपअप नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा और आप कुटाई से बचे रहोगे।
देखो बॉस, WhatsApp में अभी तक आपको कोई भी इमोजी रिएक्शन देखने को नहीं मिलता है, लेकिन ये धीरे धीरे रोल आउट होना स्टार्ट हो रहा है। एंड ऑब्वियसली सबसे पहले ये बीटा यूजर्स को ही मिलने वाला है और फिर उसके बाद आप कुछ इस तरह से किसी भी मैसेज पे इमोजी रिएक्ट कर पाओगे। लेकिन ऐसा करने के लिए आपके WhatsApp में रिएक्शन नोटिफिकेशन इनेबल होना चाहिए और इसे इनेबल करने के लिए आप नोटिफिकेशन सेक्शन में आके यहाँ से सिंपली इसे इनेबल कर सकते हो और उसके बाद आप इमोजी रिएक्शन के मजे उठा पाओगे। बट मुझे देख के कंफ्यूज मत कीजिएगा, मुझे भी अभी तक इमोजी रिएक्शन का ऑप्शन नहीं मिला है। मैं टेलीग्राम पे WhatsApp का थीम यूज करके आपको इमोजी रिएक्ट करके दिखा रहा हूँ।
गजब टोपीबाज आदमी हो, करते कैसे हो ये सब?
वैसे यार अगर वीडियो में मज़ा आ रहा है ना तो कमेंट में बस ये टाइप कर दीजिए।
वाह।
देखो बॉस, पिछले दो सालों में जॉब मार्केट और हायरिंग का पूरा गेम ही बदल गया है। लोगों की नौकरियां गई, पे कट्स हुए और पता नहीं क्या क्या। लेकिन एक बात जो सबके समझ में आई वो ये थी कि आप कंट्री में कहीं से भी अच्छे कैंडिडेट्स को हायर कर सकते हो और उनके साथ रिमोटली काम भी कर सकते हो। और यही Relevel बाय अनअकैडमी करता है। Relevel इंडिया का पहला हायरिंग टेस्ट प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आपको सिर्फ एक सिंपल टेस्ट देके अपने स्किल्स प्रूव करने होंगे एंड क्वालिफाई करने पे आप इंडिया के top product based companies like CRED, upGrad, Paytm, PhonePe, Swiggy, Ola जैसे 200 प्लस कंपनीज में जॉब ले सकते हो। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये टेस्ट बिल्कुल ही फ्री है और ये sales, HR, web development, product management, analytics and Android development जैसे रोल्स के लिए हायर करवा रहे हैं। और अभी रिसेंटली इन्होंने तीन न्यू टेस्ट लॉन्च करी है जो है digital marketing, blockchain development and software testing with CTC up to 14 lakh per annum. Relevel से आप इन सभी कंपनीज और रोल्स के लिए एलिजिबल हो, चाहे आप कितनी भी बार अटेम्प्ट करो आपको किसी कूल डाउन पीरियड का वेट नहीं करना होगा जो कि जनरली ऑफलाइन इंटरव्यूज में होते हैं। Relevel ने आज तक 16 करोड़ से ज्यादा वर्थ के जॉब्स डिलीवर किए हैं और फरवरी में हर दिन 15 लाख वर्थ के जॉब्स दिलवाए गए हैं। आप इन सभी कैंडिडेट्स की प्रोफाइल इनके ट्विटर हैंडल पे देख सकते हो। इस टेस्ट के सभी राउंड्स ऑनलाइन कंडक्ट किए जाते हैं और उसके ऊपर जिन्होंने Relevel पे पहले रजिस्टर किया था अब क्वालिफाई करना और भी ईजी हो गया है क्योंकि Relevel ने अपना क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया 700 से अपडेट करके 500 कर दिया है। इसका मतलब ये है कि टेस्ट क्वालिफाई करने के आपके चांसेस अब बहुत ही ज्यादा बढ़ गए हैं। इसके साथ आप अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से अपने टेस्ट का डेट खुद ही डिसाइड कर सकते हो। तो अब आपको ना ही ऑन साइट जाके इंटरव्यू देना है और ना ही इंटरव्यू के लिए कहीं बैठ के वेट करना है। आप अपना ड्रीम जॉब कहीं से भी ले सकते हो और फायदे बस इतने ही नहीं है, अपने कैंडिडेट की सक्सेस को सेलिब्रेट करने के लिए Relevel हर महीने अपने क्वालिफाइड कैंडिडेट को गुडीज भेजते हैं और टॉप थ्री कैंडिडेट्स को प्राइज में एप्पल के प्रोडक्ट्स भी मिलते हैं। तो आप इन सब अपॉर्चुनिटीज से सिर्फ एक साइन अप दूर हो, एक टेस्ट आपका पूरा करियर डिफाइन कर सकता है और ये बिल्कुल फ्री है। आप फ्रेशर्स हो या वर्किंग प्रोफेशनल्स हो, सभी एलिजिबल हैं Relevel टेस्ट के लिए। तो आज ही जाइए और साइन अप करिए, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। हाँ जी भैया, अभी रिसेंटली WhatsApp ने प्राइवेसी को लेकर के काफ़ी मेजर चेंजेस किए हैं। मतलब जो चीज़ें आप पहले थर्ड पार्टी ऐप का यूज़ करके करते थे वो अब आप डायरेक्टली WhatsApp में ही कर पाओगे।
ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है।
तो जो भी नए फीचर्स ऐड हुए हैं वो मैं आपको अभी लाइव करके बता देता हूँ। तो अगर आप अपने प्राइवेसी सेक्शन में आओगे then यहाँ पे आपको last seen, profile photo, about and status का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो अब अगर आप अपना लास्ट सीन किसी पर्टिकुलर इंसान से छुपाना चाहते हो then वो आप यहाँ से कर पाओगे।
आपको सिंपली यहाँ लास्ट सीन पे क्लिक करना है एंड then यहाँ इस ऑप्शन माई कॉन्टैक्ट्स एक्सेप्ट पे क्लिक करो और उसके बाद आप उस कॉन्टैक्ट को चूज कर लो जिससे आप अपना लास्ट सीन छुपाना चाहते हो और बस आपका काम हो गया। वो बंदा आपका लास्ट सीन कभी नहीं देख पाएगा। उस बंदे के अलावा बाकी सारे लोग आपके लास्ट सीन को देख सकते हैं लेकिन वो नहीं देख पाएगा। लाइकवाइज आप यहाँ से अपने प्रोफाइल फोटो को भी किसी एक पर्टिकुलर इंसान से हाइड कर सकते हो। मान के चलो कि आपने अपनी बंदी के साथ अपना WhatsApp डीपी लगाया, अब अगर आपके पापा जी ये दृश्य देखेंगे तो फिर आपको पिटाई कैसे लगेगा वो आपको पता ही है ना। तो इससे बचने के लिए आप इस ऑप्शन का यूज़ कर सकते हो और साथ ही साथ आप अबाउट सेक्शन एंड अपने स्टेटस को भी हाइड कर पाओगे। तो अपने प्राइवेसी को मेंटेन रखने के लिए आप इन ऑप्शंस को डेफिनेटली से ट्राई करो। लेकिन ये फीचर अभी सारे यूजर्स को नहीं मिला है। एग्जाम्पल मैं अगर आपको यहाँ पे शो करूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि मेरे इस फोन में ये सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं, लेकिन इस दूसरे फोन में आपको एक भी ऐसा ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। इवन इस फोन में WhatsApp अपडेट भी है, लेकिन फिर भी यहाँ पे आपको कोई भी ऐसा ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है क्योंकि ये फीचर अभी सिर्फ बीटा यूजर्स को ही मिला है।
बहुत तकलीफ होती है।
तो तकलीफ की कोई बात नहीं है, अगर आप WhatsApp के बीटा टेस्टर बन जाते हो then ऐसे केस में आपको भी ये सारे फीचर्स अभी के अभी मिल जाएंगे। और बीटा यूजर बनने के लिए आप बीटा मैनिएक ऐप का यूज कर सकते हो, तो उस एप्लीकेशन का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। वैसे यार अगर वीडियो में मजा आ रहा है ना तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब किया या नहीं?
नहीं।
तो प्लीज़ यार मुझे ऐसा टेंशन मत दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए और हाँ वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। 6000 का लाइक टारगेट कंप्लीट करना है। हाँ जी भैया, अगर आपको अपने दोस्तों के साथ प्रैंक करना है then उसके लिए मैं आपको एक मस्त आइडिया दूँ क्या?
आप दो ना, आप दो ना।
तो देखो ये ट्रिक मैंने पहले भी बताया था लेकिन काफ़ी लोग इसे नहीं देख पाए थे, तो अब आप देख लो। तो ऐसा करने के लिए आपको अपने फ़ोन में दो एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा। पहला है A S C double I converter and दूसरा है टेक्स्ट रिपीटर। तो आपको सबसे पहले यहाँ टेक्स्ट रिपीटर ऐप में आके रिपीटर टेक्स्ट पे क्लिक करना है एंड then यहाँ eight two zero six and eight two zero seven type कर देना होगा। उसके बाद रिपीटेशन लिमिट में नाइन थाउजेंड टाइप कर दो और फिर यहाँ इस ऑप्शन न्यू लाइन को इनेबल करके जनरेट पे क्लिक कर देना है और फिर से यहाँ से कॉपी करके इस ऐप में आ जाना है। अब आपको इस एप्लीकेशन में टेक्स्ट के ऑप्शन पे कोई एक मैसेज लिखना होगा, आप कोई भी एक नॉर्मल सा मैसेज लिख सकते हो। उसके बाद यहाँ इस सेकंड ऑप्शन में उस नंबर को पेस्ट कर दो जिसे आपने अभी जस्ट कॉपी किया था एंड एक बार पेस्ट करने के बाद एक और बार पेस्ट कर देना है और बस इतना करने के बाद इस मैसेज को कॉपी करके अपने फ्रेंड के WhatsApp पे सेंड कर दो। अब आपका फ्रेंड जब रीड मोड पे क्लिक करेगा then उसका फोन कुछ ही देर में हैंग कर जाएगा और वो वर्क ही नहीं करेगा एंड इसे देखने के बाद आपका फ्रेंड ये तो डेफिनेटली बोलेगा। तो अपने दोस्तों के साथ थोड़ा बहुत मस्ती मजाक करने के लिए आप इस एप्लीकेशन का यूज कर सकते हो। देखो जब आप कहीं पे भी ट्रैवल करने जाते हो तो ऐसे केस में आप इंस्टाग्राम पे इजीली लोकेशन ऐड करके स्टोरी शेयर कर सकते हो, लेकिन ऐसा आप WhatsApp पे नहीं कर सकते थे।
बात तो सही है।
लेकिन अब ऐसा नहीं है, अब आपको WhatsApp स्टोरी में भी लोकेशन का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो अगर आप पहले कभी इस ऑप्शन को मिस कर रहे थे then अब इसे आप WhatsApp स्टोरी में भी ट्राई कर सकते हो।
हाँ जी भैया, अगर आपको अपने WhatsApp में इस तरह का ऑनलाइन स्टेटस चाहिए या फिर अगर आप किसी पर्टिकुलर मैसेज को हाइड करना चाहते हो या फिर आप किसी मैसेज पे रिएक्शन देना चाहते हो, देन वो सब कुछ आप इजीली कर पाओगे। तो ऐसा करने के लिए आप W A W plus website पे चले जाओ एंड यहाँ से इस एक्सटेंशन को ऐड कर लीजिए और बस आपका काम हो गया। अब आपको ये सारे फीचर्स एंड इसके अलावा और भी काफी सारे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। वैसे ये फीचर बेसिकली डेस्कटॉप के लिए, लेकिन अगर आपको इसे फोन पे अप्लाई करना है तो ऐसे केस में आप कीवी ब्राउजर का यूज कर सकते हो। प्रोसेस सेम है, तो इस बार मैं पूरे डिटेल में नहीं घुसूंगा। मैंने आज से पहले दो बार ऑलरेडी इसे यूज कैसे करना है वो आपको बता दिया था, तो आप इसे आराम से यूज करो और मजे करो। तो बस इतना ही था इस वाले वीडियो में। अगर वीडियो यहाँ तक देख लिए हो तो लाइक का बटन टूट जाना चाहिए और हाँ, सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब करना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर दीजिएगा एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली Relevel में जल्दी से साइन अप हो जाओ, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक के लिए एक चुम्मेश्वरी भरा प्यार और हाँ, खुश रहो और खुशियाँ बांटते रहो।